तो आप में से काफ़ी लोग ये रिक्वेस्ट कर रहे थे कि कोई फ्री rank tracker मैं शेयर कर दूं, और मैंने पहले भी व्हाट्स माय सर्प एक keyword rank tracker है इसको शेयर किया था और मैं यही यूज़ करता हूँ अपने लिए। आ, लेकिन अब इसमें प्रॉब्लम ये आ गई है कि काफ़ी टाइम से इसका जो फ्री वर्जन था जिसमें आप कीवर्ड्स थोड़े से ट्रैक कर सकते थे वो अब है नहीं। तो काफ़ी टाइम से मुझसे लोगों ने ये रिक्वेस्ट की थी कि, कि कोई ऐसा rank tracker हो जो कि जिसमें थोड़े कीवर्ड्स मंथली फ्री में मिलते रहें, मतलब रैंक ट्रैकिंग करने के लिए कोई कोई मतलब सब्सक्रिप्शन लेनी नहीं पड़े या कोई क्रेडिट्स बाय नहीं करने पड़े। तो उसके लिए एक rank tracker है जिसका नाम है Rankinity, और इसकी वेबसाइट डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, rankinity डॉट कॉम है। और इसके अंदर भी rank tracker आप की मतलब आप समझे कि जो rank tracker इनका है वो भी काफ़ी अच्छा है और फ्री टू यूज़ है, मगर इनकी भी वही है कि एक लिमिट तक आप यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे अगर मैं कंपैरिजन करूं तो 300 चेक्स पर मंथ, मतलब अगर आप डेली के, अगर जैसे आपने 10 कीवर्ड्स डाले हैं तो आप डेली एक मरतबा वो ऑटोमेटिकली चेक हो जाएगा और पूरे मंथ तक आप 10 कीवर्ड्स की ट्रैकिंग कर सकते हैं। अगर तो 300 चेक्स अगर आपको यूज़ करने हैं पूरे, तो डेली अगर आपने 10 कीवर्ड्स डाले तो हर महीने आपका ये फ्री वर्जन चलता रहेगा, ठीक है। तो इसके अंदर कोई क्रेडिट कार्ड की रिक्वायरमेंट नहीं होगी, ना कोई आपको कोई डिटेल्स देनी है, सिवाय बस साइन अप करना है अपना ईमेल पासवर्ड वगैरह डाल के, और फिर आपके पास ये डैशबोर्ड आ जाएगा। अच्छा, अब वैसे रैंक ट्रैकर्स बहुत सारे हैं, मैं अभी भी व्हाट्स माय सर्प ही रेकमेंड करूंगा, लेकिन क्योंकि अब इसकी प्राइस थोड़ी ज़्यादा है, या अगर सर्प रोबोट है या प्रो rank tracker है वो भी अच्छा है, मगर उन लोगों ने भी अपनी जो फ्री सब्सक्रिप्शन थी वो बंद कर दी, उसके बाद पेड पे आ गए। तो Rankinity अच्छा ऑप्शन होगा। अब देखें जैसे ही आप साइन अप कर लेंगे उसके बाद आपके पास ऐसी स्क्रीन आ जाएगी, नीचे आपको प्रोजेक्ट क्रिएशन का ऑप्शन आ रहा होगा। यहाँ पे यहाँ पे आप प्लस पे क्लिक कर देंगे और जो भी प्रोजेक्ट नेम आपको डालना है, समझे कि अभी तो एज एन एग्जांपल मैं गूगल को डालता हूँ यहाँ पे, तो प्रोजेक्ट नेम मैंने गूगल लिख दिया और वेबसाइट एड्रेस में जो वेबसाइट का नाम होगा तो गूगल डॉट कॉम। उसके बाद नीचे है ट्रैक सब डोमेन्स, और अब देखें अगर तो आपकी वेबसाइट में अगर आप सब डोमेन्स यूज़ करते हैं, जिस तरह अगर गूगल पे है तो earth dot google dot com या जो भी अगर आपका भी सब डोमेन है तो फिर आप उसे यहाँ पे ट्रैक सब डोमेन को इनेबल कर सकते हैं। और अगर आप सब डोमेन्स में काम नहीं करते तो इस चीज़ को आपको इनेबल करने की नीड नहीं है। उसके बाद automatic position checking every day at seven, ठीक है, ये आप इसे बाय डिफ़ॉल्ट ऐसे ही रहने दें। उसके बाद आप नेक्स्ट कर देंगे। सर्च इंजन्स के अंदर आपके पास ऑप्शंस आते हैं कि आपको कौन कौन से ऐड करने हैं, बिंग है, गूगल है और गूगल मैप्स है, यांडेक्स है। लेकिन जितने ज़्यादा आप सर्च इंजन्स डालेंगे तो आपकी जो यूसेज होगी वो भी ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि अगर चेक्स जो होते हैं हर एक सर्च इंजन का एक चेक होता है, तो अगर आप मल्टीपल सर्च इंजन यूज़ करेंगे तो आपके जो क्रेडिट्स होंगे वो भी जल्दी कंज्यूम होंगे। इसीलिए मेरा सजेशन ये होगा कि आप सिर्फ और सिर्फ गूगल को यूज़ करें और रीजन जो आपको रखना है, अगर आपका ब्लॉग लोकल है तो आप इंडिया सेलेक्ट कर सकते हैं, लैंग्वेज अगर आपको कोई और रखनी हो तो मैं फिलहाल इसे रीजन यूनाइटेड स्टेट्स और इंग्लिश ही रहने दूंगा। उसके बाद आप नेक्स्ट कर देंगे। अब यहाँ पे आप कीवर्ड्स डालेंगे, ठीक है। आप ग्रुपिंग भी कर सकते हैं, मगर ना करें तो बेहतर है, क्योंकि अगर आप फ्री वर्जन यूज़ करेंगे तो 300 जो आपको चेक्स पर मंथ मिलेंगे। तो जैसा कि मैंने कहा कि आप मैक्सिमम 10 कीवर्ड्स ट्रैक कर सकते हैं पर मंथ, तो जो आपके सबसे इंपॉर्टेंट 10 कीवर्ड्स हों आप उन्हें एंटर कर दें। अब जैसे मैंने गूगल डाली हुई है तो मैंने गूगल लिख दिया, उसके बाद गूगल अर्थ लिख दिया या गूगल लैब्स लिख दिया, जेमिनाई लिख दिया। तो जो आपके 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स होंगे आप उन्हें यहाँ पे ऐड कर दें, या अगर आपके 10 से कम कीवर्ड्स हैं जैसे कि 4-5 है तो भी आप उन्हें ऐड कर सकते हैं। उसके बाद है कि check positions immediately after project creation, आप इसे रहने देंगे तो जैसे ही आप प्रोजेक्ट अपना सेव करेंगे उसके बाद आपकी जो भी पोजीशंस होगी वो ऑटोमेटिकली अब यहाँ पे आपको शो हो जाएगी। नेक्स्ट करने के बाद कंपेटिटर्स, अब यहाँ पे आप अगर आपका कोई ऐसा कंपेटिटर है जिसको आप ट्रैक करना चाह रहे हैं, उनकी कीवर्ड्स की पोजीशन क्या है तो वो भी आप डाल सकते हैं, लेकिन ये डालने के बाद आपके जो क्रेडिट्स होंगे वो फिर अगेन यूज़ होंगे, क्योंकि आप जो भी चेक करेंगे तो जब भी डेली की अपडेट होगी तो उसमें ये क्रेडिट्स कंज्यूम होते हैं। इसीलिए अगर आपको कंपेटिटर की ट्रैकिंग नहीं करनी तो आप उसे एज इज रहने दें। उसके बाद आप कंटिन्यू करें और अब ये क्रिएट प्रोजेक्ट हो जाएगा। क्रिएट प्रोजेक्ट होने के बाद आपके सामने ऐसी स्क्रीन आ जाएगी जो भी आपकी वेबसाइट होगी। अब फॉर एग्जांपल मैंने तो गूगल डाली है और कीवर्ड जो थे वो मैंने गूगल के 3-4 डाल दिए। यहाँ पे अभी थोड़ी ही देर में जो पोजीशंस होंगी वो आ जाएंगी। उसके बाद आपको नज़र आ जाएगा जो आपका जो कीवर्ड या जो आप डोमेन्स डालेंगे, उसके बाद आपको नज़र आ जाएगा कि आपकी वेबसाइट कौन सी पोजीशन पे है। तो जैसे फॉर एग्जांपल गूगल कीवर्ड पे ऑब्वियसली गूगल डॉट कॉम फर्स्ट पे, तो अब ये इसी तरह आपके सामने भी जो भी पोजीशंस होंगी वो नज़र आएंगी। अगर आप मल्टीपल कीवर्ड्स भी ट्रैक कर रहे होंगे तो भी आपको नज़र आ जाएगी जो भी आपकी पोजीशंस होंगी, और जो डोमेन होगा आपका वो आपको नज़र आएगा, ठीक है। जैसे अगर मैंने गूगल डॉट कॉम डाला है तो वो सिर्फ यही ट्रैक कर रहा है कि गूगल डॉट कॉम की ट्रैकिंग कहाँ पर है। तो अभी जिस तरह जो कीवर्ड गूगल अर्थ है उसके ऊपर, क्योंकि मैंने सब डोमेन की ट्रैकिंग भी इनेबल रखी थी, इसी वजह से अर्थ डॉट गूगल डॉट कॉम की भी ट्रैकिंग आ रही है और पोजीशन नंबर 1 शो कर रहा है। तो इस तरीके से आप अपनी जो रैंक ट्रैकिंग होती है वो यूज़ कर सकते हैं Rankinity पे आके, क्योंकि जिस तरह मैंने कहा कि फ्री टू यूज़ है, 300 क्रेडिट्स पर मंथ आपको मिलेंगे, 10 कीवर्ड्स के आप डेली ट्रैकिंग कर सकते हैं। उसके बाद जो भी फ्लक्चुएशंस आपकी होंगी वो आपको नज़र आ जाएंगी यहाँ पे डैशबोर्ड में Rankinity के।
एक चीज़ इसके अंदर, क्योंकि जिस तरह मैंने कहा कि फ्री वर्जन है तो ऑन डिमांड ट्रैकिंग नहीं हो सकती, मतलब आपके पास ये ऑप्शन नहीं आएगा कि आपने सेलेक्ट कर दिया और उसके बाद अपडेट कर दिया कि जब आपको ऑन डिमांड ट्रैकिंग अपडेट करनी हो, वो चीज़ नहीं होगी फ्री वर्जन पे। लेकिन जिस तरह मैंने कहा कि डेली आपके पास जो आपका स्केड्यूल सेट है, जो शुरू में जिस तरह वो ऑटोमेटिक स्केड्यूलिंग का आया हुआ था, तो हर दिन आपकी अपडेट्स होती रहेंगी कीवर्ड की, तो आपको नज़र आ जाएगा कि डेली की आपकी जो कीवर्ड पोजीशन थी वो येस्टरडे कौन सी थी, आज कौन सी है। इस तरीके से फिर आप अपनी जो ट्रैकिंग होगी उसे मॉनिटर कर सकते हैं डेट वाइज के। ट्वेंटी फोर्थ मार्च को अगर जिस तरह गूगल कीवर्ड पे वेबसाइट नंबर वन पे है गूगल डॉट कॉम, तो ट्वेंटी फिफ्थ को क्या है, ट्वेंटी सिक्स को क्या है, जैसे जैसे डे जो दिन गुजरते जाएंगे उसके बाद आपकी जो भी वेबसाइट होगी और जो कीवर्ड्स आप यहाँ पे डाल के रखेंगे उनकी आपको यहाँ पे जितनी भी ट्रैकिंग होगी वो सारी नज़र आ जाएगी, जितने भी दिन आप यूज़ करेंगे इसे Rankinity को। और कुछ करने की नीड नहीं होगी इसके अंदर, एक ही मरतबा सेट एंड फॉरगेट वाला सीन है। जो आपके टेन मोस्ट इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स हैं उन्हें डालें, या जो उससे कम है चार पांच कीवर्ड्स अगर आप डालना चाह रहे हैं तो भी बेहतर है। लेकिन अभी कोई भी keyword rank tracker use करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसा कि मैंने काफ़ी वीडियोस में कहा है कि कोर अपडेट के बाद जो गूगल की आई थी और जितनी ज़्यादा कोर अपडेट और स्पैम अपडेट के बाद वेबसाइट्स हिट हुई हैं और रैंकिंग्स के अंदर जो फ्लक्चुएशंस हो रही हैं, उसके लिए keyword rank tracker बहुत ज़रूरी है। वरना फिर आपको एक दूसरा ऑप्शन फिर यही होता है कि आपको जो भी आपकी वेबसाइट है उसके लिए फिर आपको मैन्युअली जो है वो कीवर्ड ट्रैकिंग करनी पड़ती है। जैसे अगर मेरी ब्राइट डायनो है तो मैं फिर मैन्युअली बार बार आके ये देखते रहूँगा वेबसाइट कहाँ पे, और फिर स्प्रेडशीट में देखूंगा कि कौन से कीवर्ड पे वेबसाइट आज कौन से दिन पे थी, कल कौन से दिन पे थी। इसी तरह फिर स्प्रेडशीट ये मैन्युअली मेंटेन करनी पड़ती है, जो कि थोड़ा टीडियस वर्क है। इससे बेहतर है कोई भी keyword rank tracker use करें। Rankinity अच्छा है, आप इसे यूज़ करके देख सकते हैं। जैसा कि मैंने कहा कि व्हाट्स माई सर्प और प्रो rank tracker अब इनके तो जो लाइफ टाइम फ्री वर्जन थे वो इन लोगों ने बंद कर दिए हैं, तो उसके लिए आपको अपग्रेड ही करना पड़ता है। अभी भी व्हाट्स माई सर्प मेरा go to keyword rank tracker है, मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। लेकिन Rankinity भी मैंने थोड़े दिन थोड़े दिनों से मैं यूज़ कर रहा हूँ, तो ये मतलब बिगिनर्स के लिए बहुत ही अच्छा है। और अगर आपको जैसा ये है कि कोई सब्सक्रिप्शन वगैरह नहीं लेनी तो आप Rankinity को यूज़ कर सकते हैं और फिर जो भी आपकी वेबसाइट की जितनी भी कीवर्ड की पोजीशंस आप जो मॉनिटर करना चाहें वो कर सकते हैं। तो लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके साइन अप कर सकते हैं और फिर अपने जो भी कीवर्ड्स हैं उन्हें ट्रैक कर सकते हैं। तो यहाँ मैं अपनी वीडियो एंड करता हूँ, और अगर ये वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें। ये वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया, थैंक यू.